हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल. मेरा नाम है रजनीश और आज की इस वीडियो में हम 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट को रिवीजन करेंगे। देखिए, मैं अपने बारे में बता देता हूँ आपको। मैं भी एक UPSC एस्पिरेंट हूँ, मैं भी UPSC की तैयारी करता हूँ और 2024 में एग्ज़ाम देने वाला हूँ, ठीक है। देखिए, मैं कैसे पढ़ता हूँ, मैं जो भी पढ़ता हूँ उसको माइंड मैप पर लाता हूँ, उसको उसको याद करता हूँ और अपने हिसाब से उसको बोलता हूँ ताकि याद रहे लॉन्ग टाइम तक। मैंने वैसे ही आपको 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट बताऊँगा। यह Laxmikant का बुक है जिसमें दिया हुआ है 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। मैं इसमें कुछ और ज़्यादा ऐड नहीं करूँगा, जो भी Laxmikant में है उसी को बताऊँगा, ठीक है। देखिए, सबसे पहले दिया हुआ है Laxmikant में 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट क्या था, तो देखिए 1600 ईस्वी में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आता है, ठीक है। उसका भ्रष्टाचार बढ़ जाता है, वो ज़्यादा मुनाफा कमाता है लेकिन सरकार को कम मुनाफा देता है। इसके लिए सरकार क्या लाती है, एक रेगुलेटिंग एक्ट लाती है उसे कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। कंपनी को, कंपनी के नियम बनाने के लिए, उसे विनियमित करने के लिए यह सरकार द्वारा उठाया गया पहला कदम था। पहली बार ब्रिटिश सरकार ने एक अच्छा कदम उठाया था। इसका संवैधानिक महत्व बहुत अधिक है, ठीक है। इसने बहुत अधिक चेंज किया था। देखिए, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा ही भारत में केंद्रीय प्रशासन की नींव पड़ी और यहाँ से कंपनी को राजनीतिक और प्रशासनिक कार्य की मान्यता मिल गई, ठीक है। यहाँ से क्या हुआ कि जो बंगाल का गवर्नर था उसका नाम चेंज करके बंगाल का गवर्नर जनरल नाम कर दिया गया और पहला बंगाल का गवर्नर जनरल कौन कौन हुआ, तो वारेन हेस्टिंग्स हुआ। इतना ही नहीं, जो बम्बई और मद्रास के गवर्नर थे उसको बंगाल के अधीन कर दिया कर दिया गया। पहले बम्बई, मद्रास और बंगाल अलग-अलग हुआ करते थे, लेकिन अब मद्रास और बम्बई के गवर्नर को किसके अधीन कर दिया, तो बंगाल के गवर्नर के अधीन कर दिया। इतना ही नहीं, 1774 में कलकत्ता में एक उच्चतम न्यायालय की भी स्थापना हुई। उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई, जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश यानी चीफ जस्टिस और तीन अन्य न्यायाधीश यानी जज हुआ करते थे, ठीक है। और क्या क्या किया गया, तो कंपनी के निजी व्यापार पर क्या किया गया, प्रतिबंध लगा दिया गया और भारतीय लोगों से उपहार और गिफ्ट, उपहार और रिश्वत लेने पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया, ठीक है। उसके बाद और क्या किया गया, देखिए जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर थे, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के माध्यम से, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के माध्यम से कंपनी <clears throat> कंपनी पर नियंत्रण और भी सशक्त कर दिया गया। जो भी सेना थी, राजस्व से संबंधित, निवासी से संबंधित जानकारी थी, सीधे ब्रिटिश सरकार को देना आवश्यक कर दिया, ठीक है, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के माध्यम से। तो ये सब चीज़ें बदलाव की गई 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में। इसके बाद आता है एक्ट ऑफ सेटलमेंट, ठीक है, जो 1781 का एक्ट था। अगले वाले वीडियो में हम लोग उसे देखेंगे, रिवीजन करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।